हेलो बेटा, कैसे हो? ठीक हो न? तो बेटा, मैं सुदेश कुमारी, फ्रोम जी जी पीएस बठगाँ, ब्लोग, सोनी पत तो बेटा, आज हम पढ़ेंगे, कक्षा तीसरी जरोखा से, मोसम के बारे में क्या पढ़ेंगे बेटा? मोसम के बारे में, ठीक है न? हाँ, तो मोसम के बारे में देखो, खूब मजे हैं मोसम के तो, जो जी चाहे कर सकता है जी चाहे तो, सर्दी लाकर, कुल्फी खूब जमा सकता है, ठीक है न मिटा? तो ये किस के बारे में बताया है? सर्दी के बारे में, सर्दी के बारे में क्या बता है? कि खूब मजे है मोसम के तो जो जी चाहे कर सकता है जी चाहे तो सरदी लाकर खुलफी खूब जमा सकता है फिर देखो भई पत जड़ के बारे में बताया गया है क्या बताया पत जड़ के बारे में सुनो जी चाहे तो फूल खिलाकर धर्ती खूब सजा सकता है जी चाहे तो फूल खिलाकर दर्ती खूब सह जा सकता है और जी चाहे तो पत जड़ लाकर खड़ खड़ राग सुना सकता है जी चाहे तो पत जड़ लाकर खड़ खड़ राग सुना सकता है जी चाहे तो वर्षा लाकर अब किस मोसम के बारे में बता है वर्षा के बारे में जी चाहे तो वर्षा लाकर फसले खूब उगा सकता है और जी चाहे तो गर्मी लाकर धरती खूब तपा सकता है जी चाहे तो गर्मी लाकर धरती खूब सजा सकता है तो बेटा किस बारे में बता आ गया है, मौसम के बारे में मौसम कितने परकार के होते हैं, चार कौन कोन से सर्दी, पत जड, वर्शा और गर्मी ठीक है बही, मौसम के बारे में पता चल गया, ठीक है बेटा ओके